हाय, सो चलिए डिस्कस करते हैं यहाँ पे दो Question Banks Physics की ऑफिशियल जो दी गई है महाराष्ट्र बोर्ड द्वारा, एक 2021 की, यहाँ पर मैं उसको डाउनलोड कर देता हूँ, एंड एक हम डिस्कस करते हैं यहाँ पे 2022-23 की। ओके, सो अगर हम यहाँ पर ध्यान से 2021 की क्वेश्चन बैंक देखते हैं, सो ये शुरू होती है हमारी क्वेश्चन बैंक एक डाइवर से जो स्विमिंग पूल में है, है ना। और अगर हम दो साल बाद आगे आ जाते हैं ना, 2023 में आ जाते हैं, आज भी बेचारा वो डाइवर स्विमिंग पूल में ही है। <laughs>
ये तो धोती खोल रहा है।
समय बदल गया है ना, जज्बात बदल गए, बट डाइवर आज भी उधर ही है। यहाँ पर अगर हम देखें सात क्वेश्चंस हैं, आंसर है 16 एम एल, आंसर है 60 डिग्री। यहाँ पर हम देखें सात एमसीक्यू है, आंसर है 16 एम एल, आंसर है 60 डिग्री, है ना। साइकिलिस्ट है, यहाँ पर स्ट्रिंग है, यहाँ पर साइकिलिस्ट है, यहाँ पर स्ट्रिंग है। सो अगर आप ध्यान से नोटिस करोगे क्वेश्चन बैंक्स जो आपको हर साल दी जाती है, है ना, हर साल दी जाती है, ऑलमोस्ट आपकी 90-95% सेम ही होती है। आपको आपको फर्क दिखेंगे ही नहीं, क्वेश्चन बैंक्स आपकी सब सेम ही होता है ऑलमोस्ट, है ना। फर्क आपको हल्का फुल्का दिख रहा होगा वो उस वजह से जो एक आध टॉपिक सभी नए पड़ गए हैं हमारे थर्मोडायनामिक्स और प्रेशर वाला पार्ट है ना, दूसरे चैप्टर्स में से तो रिलेटेड भी ज़्यादा नहीं था, है ना। सो आप जो भी क्वेश्चन देखो, derive an expression for kinetic energy, obtain an expression for torque. चलिए शॉर्ट आंसर टू में देखते हैं क्या भाई। सो शॉर्ट आंसर टू यहाँ पर आ जाता है, derive an expression for kinetic energy, derive an express, obtain an expression for torque. So जो लोग कह रहे थे हम तो सिर्फ क्वेश्चन बैंक ही करेंगे, है ना, जो लोग कह रहे थे क्वेश्चन बैंक आ गई हमको अब आराम है, हम तो वही करके चले जाएँगे, उनको बता दूँ ये तो वही है जो 2021 में शेयर हुई थी। <laughs> सो अब आप इमेजिन करो 2021 में जो पीडीएफ शेयर हुआ है, आप वो पढ़ के 2023 का बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हो। सो ऑब्वियस सी बात है that is not a good thing, right, है ना। सो यहाँ पर पर्पस क्या था इस वीडियो बनाने का? पर्पस इस वीडियो बनाने का बहुत ही ज़्यादा सिंपल, बहुत ही ज़्यादा सरल था कि इतना ज़्यादा डिपेंडेंट मत रहो, है ना, ज़्यादा डिपेंडेंट मत रहो, अ, किसी भी चीज़ पे, है ना। सो क्वेश्चन बैंक का सिर्फ और सिर्फ पर्पस हो जाता है एक मॉक होना, है ना। पहली पहली तो स्कैम यही हो जाता है, उसको क्वेश्चन बैंक कहना, मॉक क्वेश्चंस कहना थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर ऑप्शन होता, बट यहाँ पर लेबलिंग एंड ब्रांडिंग ही गलत हो जाती है जब हम क्वेश्चन बैंक शब्द का इस्तेमाल करते हैं। फर्दर मोर आपने देख लिया 2021 में भी वही दी गई थी, 2019 की भी देखोगे आपको वही दिखेगी, 2022-23 में भी आपको सेम ही दी गई है, जिसमें 90% स्टफ हमेशा सेम ही रहा है। अब 90% स्टफ हमेशा सेम ही रहा है तो ऑब्वियस सी बात है फिर तो बात ही खत्म ना, है ना। फिर तो क्या मतलब बोर्ड एग्जाम हर साल सेम थोड़ी आता है पेपर। ओके, सो 100% डिपेंडेंसी यहाँ पर थोड़ी सी भी सही बात नहीं है। सो कृपया करके जो प्रोसेस आप पहले फॉलो कर रहे थे पढ़ाई का, वही प्रोसेस फॉलो किए। क्वेश्चन बैंक के आने के बाद यहाँ पर चेंज नहीं हो चाहिए। ओके, एंड अगर इसका सॉल्यूशन मैं बता दूं, इसका सॉल्यूशन वही है, कोई भी पर्टिकुलर नंबर सिलेक्ट करो, X X number of chapters आप क्या करो, F X number of chapters आप सारे कंप्लीट करो। अगर कोई बोल रहा है दस चैप्टर, तो दस चैप्टर आप कंप्लीट करो। एक्स किसी के लिए होगा, एक्स की वैल्यू बारह होगी, आप बारह चैप्टर खुद से कंप्लीट करो। फिर एक छोटा सा छोटा नंबर रखो जिसको बोलते हैं हम वाई, है ना। वाई वेरिएबल मतलब वो चैप्टर जो आपको नहीं समझते हैं, कम समझते हैं, बार बार भूल जाते हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स खोज रहे हो, वो वाले टॉपिक्स आप क्या कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ यहाँ से रेफर आउट कर सकते हो ना। क्या कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ रेफर आउट कर सकते हो। ये मकसद में आप चीज़ों को ला सकते हो। बाकी कंप्लीट डिपेंडेंसी कि वही करेंगे तो वो तो आपको बहुत ज़्यादा अलग रास्ते पे लेकर जाएगा। I hope आपको समझ गया, समझदार को इशारा काफ़ी। विश you the best. मिलते हैं अगली वीडियो में।